येसु ने ये बातें कहीं और अपनी आँखें आस्मान की तरफ उठा कर कहा ए बाप वो गड़िया पहुचे अपने बेटे का जलाल जाहिर कर ताकि तेरा बेटा तेरा जलाल जाहिर करे चनाँचे तुने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया ताकि तुने उसे बख्षा है उन सब को वो हमेशा की जिन्दगी दे और हमेशा की जिन्दगी ये है कि वो तुझ खुदा वाहिद और बरहक को और येसु मसीख को जिसे तुने भेजा है चाने जो काम तुने मुझे करने को दिया था उसको तमाम करके मैंने जमीन पर तेरा जलाल जाहिर किया और अब एबाब तु इस जलाल से जो मैं दुनिया की पैदाश से पेशतर तेरे साथ रखता हूं मुझे अपने साथ जलाली बना दे मैंने तेरे नाम को नादमियों पर जाहिर किया यहने तुने दुने दुनिया में से मुझे दिया वो तेरे थे और तुने उन्हें मुझे दिया और उन्होंने तेरे कलाम पर अमल किया है अब वो जान गए है कि जो कुछ तुने मुझे दिया है वो सब तेरी ही तरफ से, क्योंकि जो कलाम तुने मुझे पहुचाया, वो मैंने इनको पहुचा दिया, और उन्होंने उसको कबूल कि और साथ जान लिया, कि मैं तेरी तरफ से निकला हूँ, और वो इमान लाए कि तूने ही मुझे भेजा है, मैं दुनिया के लिए नहीं, इन के लिए दर्खास करता हूँ, जिने तूने मुझे दिया है, क्योंकि वो तेरे हैं, और जो कुछ मेरा है, वो सब तेरा है, और जो तेरा है, वो मेरा है, और इनसे मेरा जलाल जाहिर हुआ है, मैं आगे को दुनिया में ना हूँगा मगर ये दुनिया में है और मैं तेरे पास आता हूँ ऐ कुद्दूस बाप अपने इस नाम के वसीले से जो तूने मुझे बख्षा है इनकी हवासत कर ताके वो हमारे तरह एक हूँ जब तक मैं इनके साथ रहा मैंने तेरे इस नाम के वसीले से जो तूने मुझे बख्षा है इनकी हफासत की मैंने इनकी निगेबानी की और हलाकत फर्जन के सिवा इन में से कोई हलाक नहीं हुआ ताके किताब मुकद्द्स का लिखा पूरा हो लेकर अब मैं तेरे पास आता हूँ और ये बाते दुनिया में कहता हूँ ताके मेरी खुशी इन्हें पूरी पूरी हासिल हो मैंने तेरा कलाम इने पहुचा दिया और दुनिया ने इनसे अदावत रखी इसलिए कि जिस तरह से मैं दुनिया का नहीं वो भी दुनिया का नहीं मैं ये दर्खास नहीं करता कि तो इन्हें दुनिया से उठा ले बल्कि ये की शर्थ से इनकी हिफाज़त कर जिस तरह मैं दुनिया का नहीं वो भी दुनिया के नहीं इन्हें सच्चाई के वसीले से मुकदस कर तेरा कलाम सच्चाई है जिस तरह तुने मुझे दुनिया में भेजा उसी तरह मैंने भी इने दुनिया में भेजा और इसकी खातिर मैं अपने आपको मुकदस करता हूँ ताकि वो भी सच्चाई के वसीले से मुकदस किय जाए मैं सिर्फ इन्हीं के लिए दर्खास नहीं करता बल्कि उनके लिए भी जो इनके कलाम के वसीले से मुझ पर इमान लाएंगे ताकि वो सब एक हो यानि जिस तरह एबाब तु मुझ में है और मैं तुझ में हूँ वो भी हम में हूँ और दुनिया इमान लाए कि तुने ही मुझे भेजा और वो जलाल जो तुने मुझे दिया है मैंने इन्हें दिया है ताकि वो एक हो जैसे हम एक है मैं इनमे और तु मुझ में ताकि वो कामिल होकर एक हो जाए और दुनिया जाने की तु ही ने मुझे भेजाए और जिस तरह के तुने मुझे से महापत रखे इनसे भी महापत रखे ऐ बाप मैं चाहता हूँ कि जिनने तुने मुझे दिया है जहां मैं हूँ वो भी मेरे साथ हो ताकि मेरे इस जलाल को देखें जो तूने मुझे दिया है क्योंकि तूने बनाए आलम से पेशतर मुझे से महपत रखी ऐ आदिल बाप तुनिया ने तो तुझे नहीं जाना मकर मैंने तुझे जाना और उन्होंने भी जाना कि तूने मुझे बेजा और मैंने उन्हें तेरे नाम से वाकिफ किया और करता रहूंगा ताकि जो मुहबत तुझको मुझसे थी वो इन में हो और मैं उन में हूँ ये सूई